चूल्हा बन के तैयार हो गया है बढ़िया से अभी। कढ़ाई दो ठो रखा हुआ है, इसको धोना है, धो जालीदार चूल्हा बन रहा है बुंदिया छाकने के लिए अभी मिस्त्री बना रहे हैं। हेलो फ्रेंड्स, सबको राधे राधे। कैसे हैं आप लोग? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आज है ना सरस्वती पूजा कल को है, इसीलिए उसका चूल्हा बन रहा है। आज मेरे न्यू ब्लॉग में आएगा चूल्हा कैसे बन रहा है। देखिए मिस्त्री जी बना रहे हैं, बुंदिया छकाने वाला है रात में, मगर ये इसीलिए अभी चूल्हा बना के तैयारी कर रहे हैं। तो दोस्तों अभी हम आप लोगों को दिखाते हैं कैसे चूल्हा बन रहा है सो, और किस तरह बनाएंगे सो भी दिखाएंगे। कल सरस्वती पूजा है ना, इसीलिए आज ही उसको बुंदिया बुंदिया रात में बना के रखना पड़ेगा, इसीलिए बना के रख रहे हैं पहले ही चूल्हा को। तैयारी करना पड़ेगा, कल सुबह तो पूजा होगी ना, ये तो बहुत ही देर लग जाएगा इसलिए। ईंटा और मिट्टी से बनता है ये, और इसको बनाने के लिए देखिए शुरुआत में कैसे बनाया जाता है। पूरा जालीदार चूल्हा है ये, इसमें जानते हैं चारों तरफ से आग का हवा लगता है, इसीलिए इसको बना रहे हैं दोस्तों। इसमें बुंदिया बनने वाला है और पकौड़ी भी बनेगा। और जानते हैं वीडियो में एंड तक आप लोग बने रहिए। देखिए किस तरह से चूल्हा बना रहे हैं मिस्त्री जी, बहुत ही मज़ा आने वाला है और अच्छा चूल्हा बन रहा है। ऐसा चूल्हा आप लोग कभी नहीं देखे होंगे। ये बकरा भी मैं मैं बहुत करता है, बदमाशी करता है दोस्तों, मैं मैं करते रहता है, इसको मम्मी चाहिए। इधर देखिए पेड़ का है ना जड़ है, आंगन में था सो गिर गया तो वही कटवा दिए। अब चूल्हा बन के तैयार हो गया है, देखिए कढ़ाई भी चढ़ा के देख लिए हैं मिस्त्री जी, और अच्छा से बना लिया है। और अब इसको हो गया है बनाने के लिए लेस देते हैं बढ़िया से। इसी तरह चूल्हा रहेगा दोस्तों, और इसी में चूल्हा जलाएंगे और इसमें बुंदिया छकाएगा। तभी कढ़ाई उड़ाई इसी तरह चढ़ा के हम जांच कर लिए हैं मिस्त्री जी, और सभी जगह ले
बदमाशी कर निस्वा
मार के मार खाएगी तुम अभी, है ना?
आधा खोटा बोला आधा इंग्लिश बोला।
तैयार हो रहा ना।
हाय गाइस बोल, हाय गाइस, हेलो हेलो, टन
हाँ बोलो बोलो, क्या बोल रही थी?
हाय गाइस
और हाय करो न तो, हाय करो, हो गया।
अरे हम्म।
पच्चीस टका ना तो पाँच टका
बन रहा है देखिए।
ये चूल्हा बन रहा है अभी यहाँ सरस्वती पूजा का बूंदिया छकाएगा जो प्रसाद बनता है ना वही।
हाँ।
अभी मिस्त्री इधर लगा हुआ है चूल्हा बनाने के लिए। अभी यहाँ पर शाम को बनेगा बूंदिया।
अब यहाँ से उठ के चल जाओ वहाँ पे
देखिए आ?
के बाद के बाद पकौड़ी बनेगा इसमें।
बूंदिया तो बोलिए इधर घूम के बोलिए ना।
जाने के बाद पकौड़ी भी बनेगा।
हाँ बूंदिया बनने के बाद पकौड़ी भी बनेगा इसमें मिस्त्री जी बोल रहे हैं।
कान में टोपी लगा
और सब जितना मैं आया हुआ है मेहमान सब ना सबको पकौड़ी मिलेगा यहाँ खाने के लिए।
हाँ।
देख मिस्त्री उधर हाथ धो रहा है बोल।
चलो हम
गए मैया के गए मुझे यहाँ जो यहाँ के जगलीन गे।
हाँ ले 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 लियो।
दे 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 तो अगला दे।
चलो पंडाल वाला के
तुम्हारा यहाँ नाचे करें सब बाप रे। तुमको भूख लगा था ना? हाँ। इधर इधर देख देख। अभी मम्मी आएगी हल्ला मत करो। बड़े भौं भौं कर रहा है क्या? और तुमको रे शेरू इधर आगे कर देते हाँ तब खा पाएगा। खा। जा जा मक्खी लग गया। अभी मम्मी आएगी हाँ। चूल्हा बन के तैयार हो गया है बढ़िया से अभी। कढ़ाई दो ठो रखा हुआ है इसको धोना है धोने के बाद ही बनेगा तो अभी सब धोवाएगा कुछ ही देर में। और रात को ही बनेगा बुंदिया।
चाय धोने के बाद मिस्त्री भी ना बुंदिया बनेगा।
हाँ
लगेगा तब ना।
मिस्त्री नहाएँगे तब ये भी मिस्त्री बैठे हुए हैं थक गए बनाते बनाते चूल्हा ना इसीलिए।
जब तक नहीं नहाएगा तब तक बुंदिया भी नहीं बनेगा।
तो कोई बात नहीं है नहा लीजिए पहले उसके बाद। देखिए दोस्तों हम जहाँ बैठे हुए हैं ना वहाँ पर बहुत ही बड़ा पीपल का पेड़ दिख रहा होगा आप लोगों को। इतना मोटा है जो कि इसका कहना नहीं पड़ेगा। ये है ना इसके यहाँ शिवालय है शंकर भगवान का मंदिर है। और इधर ये एकदम विशाल पीपल का पेड़ है। ये है ना खड़ा होकर के दिखा रहे हैं हम आप लोगों को।
आइए एक सौ रुपये।
देख सकते हैं इतना मोटा पीपल का पेड़ है ये बहुत जीवित है जानते हैं। ये सौ साल पुराना वर्षों से चल रहा है ये पेड़ बहुत दिन से है दादा परदादा के ज़माने से ही है। यहाँ पर देखिए हनुमान जी का है झंडा भी लगा हुआ है तुलसी का पिंडा है शंकर जी है नाग बाबा है सब कुछ है। इधर बेल का पेड़ है इसी में है शंकर भगवान।
तो दोस्तों, आज का ब्लॉग को हम यहीं पर रोक देते हैं। फिर मिलेंगे कुछ अगला ब्लॉग में। कल को दिखाएँगे सरस्वती पूजा में कि कैसे होगा और किस तरह हम लोग सरस्वती पूजा करते हैं सो। तो अब मेरा चैनल को लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और शेयर भी करिएगा। जय सरस्वती माता।